नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित देवांगन आज आपके लिए प्रेजेंट करने जा रहा हूँ VWAP, जिसे volume weighted average price indicator भी कहते हैं। आ, और उस जैसे हम बाकी वीडियोस के साथ करते हैं, इस वीडियो में भी आपको बेसिक कॉन्सेप्ट बताएंगे, उसकी स्ट्रैटेजीज बताएंगे और उसको कैसे स्क्रीन कर सकते हैं TopStockResearch, T S R और स्टॉक ए आई ओ में, उसके बारे में भी बताएंगे। तो जानते हैं क्या है VWAP. VWAP is और VWAP, VWAP is weighted average price. Now ये एवरेज तो हम जानते हैं, काफ़ी यूज़ किया होगा हमने, simple moving average, exponential E M A, S M A वगैरह यूज़ किया होगा। सो, यदि एवरेज में अगर किसी चीज़ का वेट लेते हैं तो उसको बोलते हैं वेटेड मूविंग एवरेज, राइट। इस केस में हम किसका वेट ले रहे हैं? इसके दो पार्ट्स होते हैं, एक तो वेटेज होता है, दूसरा एवरेज होता है। इसमें हम किसका वेट ले रहे हैं? वॉल्यूम का वेट ले रहे हैं, इसलिए कहते हैं volume VWAP, V WAP, right. इसका फॉर्मूला है, फॉर्मूला अगर आप स्टैटिस्टिक्स जानते हैं, अगर स्कूल का याद है तो अच्छी बात है, अदरवाइज याद रखने की जरूरत नहीं है, हमारे पास पूरे कैलकुलेशन में ऑलरेडी है, राइट। बस जानकारी और कंप्लीटनेस सेक के लिए ये ऐड किया हुआ है। ओके, VWAP सिग्नेचर और VWAP Screener. एवरेज क्यों? एवरेज हमें काफ़ी सारी चीज़ें बताता है। सबसे पहले बताता है उसका ट्रेंड क्या है, वो बताता है ट्रेंड कब रिवर्स हो रहा है और उसको सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लिए यूज़ कर सकते हैं। यदि आप लोग ने मूविंग एवरेज का वीडियो देखा है या मूविंग एवरेज से फैमिलियर हैं तो ये भी सिमिलर है, क्योंकि ये भी एक एवरेज है, राइट। सो ट्रेंड बताता है, ट्रेंड रिवर्सल बताता है और कब कैसे इसको सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लिए यूज़ करना है। वॉल्यूम, वॉल्यूम ये बताते हैं कि कितने लोग उस पर्टिकुलर जगह पे इंटरेस्टेड हैं। जैसे कि आप एक एक देख लीजिए, एक बहुत ही रिमोट एरिया में एक घर है उसका, और वहाँ पे घर बिकना है या नहीं बिकना है, उसका वॉल्यूम केवल एक रहेगा तो उसका कभी भी फेयर वैल्यू नहीं रहेगा। वही सेम चीज़ अगर आप मुंबई सिटी में एक बड़े से अपार्टमेंट में चले जाएंगे जहाँ पे एक ही एक ही सोसाइटी में हज़ार घर हैं, तो उसमें एक उसका रियल प्राइस मिल जाएगा, क्योंकि उसमें ट्रांजैक्शन बायर सप्लाई ज़्यादा है तो उसमें फेयर वैल्यू की जाएगी। तो जितना ज़्यादा वॉल्यूम उतना ज़्यादा उसका फेयर वैल्यू, राइट। तो इसीलिए वॉल्यूम यूज़ करने से हमें एडवांटेज मिलता है। वो मार्केट में पार्टिसिपेशन और मूवमेंट के पार्टिसिपेशन में बताता है वॉल्यूम, राइट। इसलिए वॉल्यूम का इंपॉर्टेंस अच्छा है। तो VWAP average and volume, weighted volume, right, use करते हैं हम लोग यहाँ पे। इसके यूज केस क्या हैं? पहला यूज केस ये है और जो सबसे ज़्यादा कॉमन यूज केस है VWAP Indicator का, कि आपका VWAP कैसा चल रहा है सुबह मार्केट स्टार्ट होने से अभी तक, जो भी मार्केट के जो भी पीरियड है उसमें कैसा है, सबसे ज़्यादा कॉमन यूज केस है। और ये यूज केस भले ही कितना सिंपल क्यों ना हो, इसका यूसेज इंडस्ट्री में एक बहुत ज़्यादा होता है, चाहे वो रिटेल यूज़र्स हो चाहे इंस्टीट्यूशन यूज़र हो, वो VWAP के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं जो स्टार्ट ऑफ the day से है। दूसरा है स्टार्ट ऑफ प्रीवियस डे, जैसे VWAP है पिछले दिन के स्टार्ट से हो रहा है, हम जानेंगे कैसे यूज़ होता है इसके बारे में। Anchored VWAP, एंकर्ड VWAP होता है कि एक पर्टिकुलर जगह एंकर कर लिए, जैसे स्टार्ट ऑफ the day होता है सुबह सवा नौ बजे, उसी प्रकार एंकर्ड है किसी अलग पॉइंट ऑफ टाइम से, वो हो सकता है क्या होगा उसके बारे में जानेंगे। और दूसरा है moving VWAP. Moving VWAP आपको थोड़ा बहुत मूविंग एवरेज समान समझ में आएगा क्योंकि ये लगभग उसी डायरेक्शन में है, बट इसमें भी Volume-Weighted Average Price होता है। ओके, अब VWAP start of the day, start of the day क्या होता है? जब भी मार्केट स्टार्ट हो रहा है, वो मार्केट स्टार्ट होता है, इंडियन मार्केट आज की डेट में सवा नौ बजे चालू होता है, तो वहां से लेंगे। इसमें हम कौन कौन से टिक यूज करते हैं? तो स्टार्ट ऑफ the day ले रहे हैं तो क्लियरली ये एक इंट्राडे बेस्ड इंडिकेटर है, राइट। ये प्योरली इंट्राडे इंडिकेटर है क्योंकि ये सुबह स्टार्ट से होता है, कल के प्राइस से इसको कोई खास लेना देना नहीं है, राइट। ये यूज कर सकते हैं आप पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट किसी भी टिक पे यूज कर सकते हैं। हम ज़्यादातर ये जो एक्सरसाइज होगी ये फाइव मिनट्स टिक पे ज़्यादातर यूज करेंगे हम। इसका यूसेज जैसे कि बताया, स्टार्ट सुबह स्टार्ट होता है तो इंट्राडे के लिए होता है और ये इंस्टीट्यूशंस के लिए बहुत यूज होता है। किसी को भी बहुत बड़ी क्वांटिटी में लेना है तो अगर एक साथ लेते हैं तो प्राइस सडनली अगर डिमांड बढ़ती है तो प्राइस बढ़ जाएगा, तो आप लूज कर जाएंगे। तो जितने बड़े इंस्टीट्यूशंस होते हैं, चाहे D Is, F Is, mutual funds, pension funds या इंश्योरेंस कंपनी, ये लोग क्या करते हैं कि एक साथ नहीं लेते, थोड़ा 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 लेते हैं, थोड़ा लेते हैं। तो आ, उसमें कई लोग को लगता है कि मार्केट ऊपर गया, प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, नीचे आता है। तो जब भी ये प्राइस नीचे आता है VWAP के नीचे, तब लेते हैं। तो बहुत कॉमन इंडिकेटर है ये। ओके, इसकी स्ट्रैटेजीज, प्राइस जब भी मूव VWAP को क्रॉस कर रहा है, तो अब VWAP के बारे में काफ़ी बोल लिए हैं, एक बार उसको देखते हैं कि VWAP दिखता कैसे है। तो आप जाइए यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे, अब TopStockResearch के होम पेज है ये, लेफ्ट हैंड साइड पे जाइए, कस्टम स्क्रीनर मिलेगा आपको। कस्टम स्क्रीनर में आपका Price Action में एक इंडिकेटर मिलेगा। टिपिकली Price Action नहीं है ये क्योंकि ये एक लैगिंग इंडिकेटर है, बट इसको कंप्लीटनेस सेक और इसकी यूजफुलनेस के कारण हमने यहाँ रखा है VWAP. यहाँ पे क्लिक करते हैं हम और ये देखते हैं कि प्राइस क्रॉस अबव VWAP, इसको हम फाइव मिनट्स के टिक में लेते हैं। ओके, तो ये स्टॉक निकल के आ रहा है जो हमारा बजाज होल्डिंग है। हमने फाइव मिनट्स का टिक लिया है यहाँ पे ऊपर, क्योंकि VWAP जैसे कि हमने देखा स्टार्ट ऑफ the day वाला यूज़ कर रहे हैं हम लोग, तो फाइव मिनट्स का टिक लिया। और यहाँ पे देखते हैं ये वो स्टॉक्स हैं जो VWAP को प्राइस क्रॉस कर रहा है। तो अगर आप मूविंग एवरेज से फैमिलियर हैं तो ये भी आपको सिमिलर दिखेगा। तो यहाँ पे देखेंगे आप तो ये लास्ट टिक जो साढ़े नौ साढ़े तीन तीन बज के पच्चीस मिनट वाला जो से तीन बज के तीस मिनट का टिक है उसमें है क्रॉस किया है ये, राइट। तो देखने में टिपिकल मूविंग एवरेज जैसे अगर हम प्लॉट करते हैं यहाँ पे, जैसे फिफ्टीन मूविंग एवरेज प्लॉट करते हैं तो वो भी ऐसे ही होता है, सिमिलर होता है, स्मूथनिंग होती है। इसमें केवल प्राइस होता है, प्राइस इसमें केवल प्राइस होता है। इसका कलर चेंज करते हैं तो थोड़ा सा बेटर आएगा, राइट। इसका कलर यूज करते हैं सपोज रेड, तो रेड वाला जो है वो मूविंग एवरेज है, नॉर्मल मूविंग एवरेज, ये वेटेड मूविंग एवरेज है जो सुबह स्टार्ट ऑफ the day से हो रहा है। तो प्लॉटिंग इसकी बहुत सिमिलर होती है मूविंग एवरेज जैसे। okay, वापस जाते हैं हम अपने स्लाइड में। सो, पहला जो स्ट्रेटेजी है हमारा price crossing above V WAP, right. So जब भी आ, इसका मतलब ये होता है कि अगर इसमें ट्रेंड चेंज हो रहा है, जैसे कि अभी हम यहाँ पे देखते हैं हैवल्स में, हैवल्स में जैसे ये यहाँ पे क्रॉस हुआ था, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल नहीं है, राइट। ये ये जैसे यहाँ पे क्रॉस हुआ था, उसके बाद ऊपर रहा काफ़ी देर तक, फिर नीचे आया तो नीचे गया, राइट। तीसरा एग्जाम्पल यहाँ पे लेते हैं हम, यहाँ पे क्रॉस ओवर क्रॉस बिलो हुआ, यहाँ पे क्रॉस अबव हुआ, उसके बाद अच्छा ऊपर की ओर रहा, नीचे गया, नीचे की ओर रहा थोड़ी देर। अब ये देखेंगे आप कि ये इंट्राडे, प्योर इंट्राडे स्क्रीनर है, तो आपको ऐसा नहीं है कि बहुत मैसिव मूवमेंट मिलेगा हर समय। यहाँ पे जरूर आपको मैसिव मूवमेंट मिला, यहाँ पे प्राइस क्रॉस किया, उसके बाद एक अच्छा मूवमेंट मिला, यहाँ पे नीचे आया, फिर नीचे गया। तो इसको आप टिपिकल सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह यूज कर सकते हैं। जो पहला यूज केस है, प्राइस क्रॉस किया ऊपर, बाई करिए, ऊपर गया, सेल कर, फिर नीचे आया, सेल करिए, राइट। इसको टिपिकल ये यूसेज है इसका VWAP का। दूसरा है प्राइस क्रॉसिंग बिलो, जस्ट इसका ऑपोजिट है, जैसे कि यहाँ देखा प्राइस क्रॉस बिलो हो रहा है तो नीचे आया ये। तीसरा है VWAP ट्रेंडिंग, जो हम जानेंगे, और VWAP गैप गैप वाइडनिंग और नैरोइंग, इसको हम धीरे से जानेंगे। तो सिंप्लिसिटी के लिए सबसे पहले हम अगर एफ एन ओ स्टॉक्स लेते हैं हम, तो थोड़े से बेटर क्वालिटी स्टॉक्स आते हैं हमारे पास, राइट। इसमें देखेंगे प्राइस अबव, सो सबसे आ, और थोड़ा सा और देखते हैं इसमें क्या है हमारे पास। इसमें VWAP Screener. सो पहला जो है हमारे पास price above V WAP. Price above V WAP क्या बताता है, यहाँ देखते हैं। एक प्राइस, यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है प्राइस अबव VWAP, रन करते हैं इसको। तो जैसे हमारे पास ये है एक्सिस बैंक, बॉश, बॉश को क्लिक करते हैं अगर हम, तो ये क्या बता रहे हैं, प्राइस अगर VWAP से ऊपर है, इसका मतलब है ये बुलिश ट्रेंड है, राइट। इसका बुलिश ट्रेंड है, मार्केट में स्ट्रेंथ अच्छी है, राइट। दूसरी बात ये क्या है कि ये जो VWAP लेवल है ये सपोर्ट भी, सपोर्ट के रूप में भी प्रोवाइड करता है। जैसे कि यहाँ पे एक दो फेक ब्रेकआउट जरूर हुआ था, बट अब देखिए यहाँ पे नेचुरली वो सपोर्ट लेके आगे जा रहा है, राइट। तो प्राइस अबव VWAP आपको क्या बताता है, पहली चीज कि सेंटिमेंट्स बुलिश हैं, मतलब डिमांड ज़्यादा है, राइट, तो और सप्लाई से, इसलिए मार्केट प्राइस ऊपर जा रहा है। दूसरा वो सपोर्ट लेवल की यूज कर सकता है। दूसरा एग्जाम्पल है प्राइस क्रॉस अबव VWAP. यहाँ पे कोई दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे आ, यहाँ पे जैसे प्राइस क्रॉस किया VWAP के ऊपर, तो ये एक बुलिश सिग्नल जनरेट होता है, इसके बाद प्राइस ऊपर जाता है। फिर यहाँ पे एक फेक सिग्नल मिला, बहुत अच्छी बात है कि फेक फेक भी मिल रहा है और नेगेटिव रिजल्ट्स भी मिल रहे हैं, ताकि हमें ज़्यादा अच्छे से पता चलेगा कि सिग्नल परफेक्ट नहीं है, राइट। सिर्फ सिग्नल के बेसिस पे करेंगे। तो यहाँ पे ये एक मूवमेंट दिया, ऊपर गया, अच्छा, वापस आया, फॉल्स मूवमेंट दिया, फिर ऊपर गया और अच्छा मूवमेंट दिया। तो ये एक बहुत कॉमन स्ट्रेटेजी है, अगर आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे प्ले करते हैं तो ये ट्रेंड चेंज करके बताता है।
इस जगह पे क्या होता है, ये आपके मूविंग एवरेज में इतना डिटेल्स में नहीं गए जितना VWAP में जाएंगे हम लोग। ये यहाँ पे क्या होता है कि ये VWAP जो है ये बहुत हाईली ट्रेडेड होता है और बहुत मैसिव ट्रेडिंग के लिए ये यूज़ होता है। तो यहीं पे आपका काफ़ी सारा स्टॉप लॉस लोग प्लेस करते हैं और शॉर्ट कवरिंग करते हैं, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो जैसे ये प्राइस यहाँ से यहाँ क्रॉस किया, जैसे ही ये क्रॉस करता है तो जितने लोग का स्टॉप लॉस है वो ट्रिगर होता है, वो ट्रिगर होता है तो प्राइस ऑटोमेटिकली ऊपर की ओर निकलता है, ऊपर की ओर निकलता है तो और लॉन्ग पोजीशन बनती है, इसलिए और ऊपर जाता है। तो जितना अच्छा इम्पैक्ट VWAP में होता है, इतना अच्छा इम्पैक्ट जनरली बाकी जगह नहीं देखा जाता, क्योंकि बहुत सारे अगर आप ट्रेडिंग देखेंगे तो करीब करीब सत्तर परसेंट ट्रेडिंग आसपास से ऊपर आपका इंटरडे होता है, जो जो कि सुबह खरीद के शाम को कवर करने होता है, बाकी डिलीवरी ट्रेडिंग होती है। तो यहाँ पे जितने डायनामिक्स हैं आपके, ये क्रॉस किया तो जितने लोग शॉर्ट पोजीशन रखे थे यहाँ नीचे पे वो सब कवर करेंगे, मार्केट ऊपर जाएगा। दूसरा क्रॉसओवर हो रहा है तो उसके कारण काफ़ी एंथुजियास्टिक लोग लॉन्ग पोजीशन लेंगे और ये ऊपर जा रहा है वो ट्रेंड देखते हुए काफ़ी लोग और लेंगे। तो ये बहुत पावरफुल सिग्नल होता है जिससे कि जिसको आप अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। जितना पावरफुल उतना ज़्यादा रिस्क, तो आप सतर्क रह के ट्रेड करेंगे। Closure of short position, short covering होती है इसमें, न्यू लॉन्ग पोजीशन आती है और उसके कारण ये स्टॉक प्राइस बहुत ऊपर भागता है। जैसे कि एक अच्छा एग्जांपल है, यहाँ पे यहाँ पे सेम चीज़ हुआ, यहाँ पे जो भी पोजीशन चेंज हुई उसके बाद बहुत अच्छे से भागा। कुछ और एग्जांपल देखते हैं, शायद इंटरेस्टिंग मिल जाए। यहाँ पे इतना इंटरेस्टिंग नहीं आया। यहाँ पे देखेंगे कुछ, यहाँ पे अच्छा खासा रेजिस्टेंस की तरह वर्क कर रहा था, थोड़ा फेक ब्रेकआउट आया, फिर उसके बाद जो एक ब्रेकआउट दिया उसके ऊपर ऊपर निकल गया काफ़ी। तो यहाँ पे डेफिनेटली बहुत ज़्यादा शॉर्ट कवरिंग, अगर ये एफ एन ओ स्टॉक है तो शॉर्ट कवरिंग हुई होगी, लॉन्ग पोजीशन बिल्ट आया होगा, और जो भी टिपिकल जो टर्म्स आप यूज़ करते हैं। और जैसे कि यहाँ पे वॉल्यूम देखा, वॉल्यूम के साथ ये जो भागा और बहुत अच्छे से भाग के निकल गया, राइट। तो इसको आप इसे यूज़ कर सकते हैं अच्छे से। इसमें अगर आपको थोड़ा फास्ट चल रहा है तो मैं इंटेंशन ये है कि थोड़ा फास्ट चलूँ, जनरल फीडबैक आया कि वीडियोस थोड़े लंबे हो रहे हैं। इसके पीछे काफ़ी सारा और मटेरियल है। हमें यहाँ पे एक ऑब्जेक्टिव है कि आपको एक तो बेसिक आइडिया देने का, दूसरा स्क्रीन कैसे कर सकते हैं। तो आपका यहाँ पे देखा हमने जो स्क्रीनिंग है, पहली स्क्रीनिंग प्राइस अबव, दूसरा क्रॉस अबव VWAP जो जो हम अभी देख रहे हैं। जैसे यहाँ पे कोई एग्जांपल अगर अच्छा मिलता है तो राइट, यहाँ कहीं क्रॉस ओवर दिया इसने, बहुत इनिशियल फेज पे दिया और उसके बाद ऊपर ही गया, राइट। जनरली जो ट्रेंड अच्छा दिखा रहा था। हिंदुस्तान यूनिलीवर, हिंदुस्तान यूनिलीवर में प्राइस ऊपर गया, उसके बाद बहुत अच्छा मूवमेंट नहीं दिया, बट ऐसे आपको दोनों केस मिलेंगे। यहाँ पे क्रॉस ओवर हुआ, यहाँ पे क्रॉस बिलो हुआ, उसके बाद नीचे गया, फिर क्रॉस ओवर हुआ, उसके बाद अच्छा खासा निकल गया। तो आप VWAP को इंडिपेंडेंटली यूज़ कर सकते हैं, VWAP के साथ आप दूसरे टूल्स यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे वॉल्यूम जंप हुआ तो उसके बाद मूवमेंट अच्छा गया, फिर या फिर आप अगर इसको कैंडल्स में देखते हैं तो शायद कुछ कैंडल स्टिक पैटर्न अच्छा आया होगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मॉर्निंग स्टार बना, उसके बाद ये बन के जा रहा है ऊपर, तो इसका मूवमेंट और अच्छा निकल के आया, राइट। तो आप VWAP को दूसरे इंडिकेटर के साथ यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करना है बहुत स्टैंडर्ड है हमारे इसमें, ये कस्टम स्क्रीनर का पार्ट है। अगर आप आपको चाहिए उसमें कोई एनगल्फिंग चाहिए सपोज, तो यहाँ पे जाके आप बुलिश एनगल्फिंग डाल सकते हैं, या फिर जंप इन वॉल्यूम चाहिए तो जंप इन वॉल्यूम कर सकते हैं। यदि आपको पता नहीं है कि एनगल्फिंग कहाँ है तो यहाँ पे टाइप कर सकते हैं एनगल्फिंग, तो ऑटोमेटिकली एनगल्फिंग मिल जाएगी आपको, बुलिश एनगल्फिंग, राइट। यहाँ पे जाके सीधा एनगल्फिंग के साथ कर सकते हैं। आ, शायद ही कोई स्टॉक आएगा, एक भी नहीं आ रहा है इस समय, राइट। या फिर जंप इन वॉल्यूम के साथ चाहिए आपको तो वॉल्यूम ग्रेटर देन पिछला वॉल्यूम बाई let's say पचास परसेंट, तो पचास परसेंट वॉल्यूम के साथ, तो ओके पचास पचास परसेंट के साथ एक भी नहीं आ रहा है, आ, शायद N S E five hundred में कोई आ जाए। तो यहाँ पे आपका क्रॉसओवर भी हो रहा है और वॉल्यूम के साथ क्रॉसओवर हो रहा है, तो यहाँ पे क्रॉसओवर वॉल्यूम के साथ हो रहा है, राइट। यहाँ पे केवल लेटेस्ट दिख रहा है क्योंकि एंड ऑफ the day है, मार्केट अभी रन नहीं हो रहा है, इसलिए आपको एंड ऑफ the day दिख रहा है। बट आप रियल टाइम में अगर देखेंगे ये चीज़, जैसे यहाँ पे क्रॉसओवर हो रहा है, यहाँ वॉल्यूम अच्छा है, तो उसके बाद एक अच्छा मूवमेंट मिला। इतना मूवमेंट इंट्राडे के हिसाब से अच्छा होता है। यदि आप पोजिशनल है तो VWAP नेचुरली आपके लिए ये start of the day VWAP नहीं है, बट दूसरे VWAP है हमारे पास जो अभी हम थोड़ी देर में बताएंगे, right. So price cross about to cross over. अभी कभी कभी क्या होता है, आपको अर्ली मूवमेंट चाहिए, राइट। ये क्रॉस होने का जो डेयर डेविल्स होते हैं, जो हाईली रिस्क टेकर हैं, तो वो ये इसको ऐसे यूज कर सकते हैं कि ये बंद करते हैं, रीसेट करते हैं, VWAP VWAP ये है price below price below VWAP by let's say, इसको अगर हम करते हैं प्राइस बिलो VWAP है, sorry price below VWAP number one, okay. फिर एक और ऐड करते हैं price trending trending up for let's say five ticks, and एक और VWAP ऐड करते हैं price within two percent of VWAP, और टू ज़्यादा हो जाता है इंट्राडे के हिसाब से, वन रख लेते हैं, ओके। वन भी थोड़ा ज़्यादा होता है, फाइव मिनट्स का टिक है, तो इसको सपोज पॉइंट फाइव करते हैं, ओके, और ये रन करते हैं। तीन कंडीशन है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ अगर रिजल्ट्स आते हैं कुछ इंटरेस्टिंग तो। इसमें पहला कंडीशन ये है कि प्राइस VWAP से नीचे है, तो इसका मतलब ये है कि हमारा ये कोशिश है कि ये क्रॉस होने वाला है, ये प्राइस VWAP से नीचे है। दूसरा VWAP ट्रेंडिंग अप है, तो और तीसरा ये है कि प्राइस थोड़ा ही कम है। तो आपको ऐसा कोई चाहिए, ऐसा कोई जैसे यहाँ पे आ, शायद ये इसको इसको अपन वो हटाते हैं, प्राइस VWAP ट्रेंडिंग अप की जगह हमको प्राइस ट्रेंडिंग अप चाहिए, सॉरी।
राइट, तो एच एल सी ट्रेंडिंग, ये है आपका प्राइस लगातार ट्रेंड कर रहा है। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ दो मिनट में। okay? यहाँ पे वो स्टॉक आएंगे जो जिनके VWAP को क्रॉस करने के चांसेस हैं। इसको हम अगर लाइन चार्ट में लेके जाते हैं तो ये देखिए, ये VWAP से नीचे है नंबर वन, और ये नीचे से ऊपर की ओर आ रहा है, नीचे से ऊपर की ओर आ रहा है और इसको क्रॉस करने के चांसेस इसके अच्छे बनते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो ये नीचे से ऊपर जा रहा है, शायद पॉइंट फाइव परसेंट थोड़ा ज़्यादा है, थोड़ा और कम कर लेते हैं, पॉइंट टू फाइव कर लेते हैं। Not sure कोई रिजल्ट्स आएंगे कि नहीं, बट देखते हैं शायद कुछ आ जाए अच्छा। यहाँ पे अब ये देखिए कि ये नीचे से ऊपर जा रहा है, यहाँ से इसको अगर लाइन करते हैं तो नीचे से ये ऊपर की ओर जा रहा है, इसके पास है और ये क्रॉस करने के चांसेस है। तो इसका मतलब ये है कि मतलब, और अब यहाँ पे वॉल्यूम अच्छा दिख रहा है। सपोज ये चलता रहता मार्केट, ये यहाँ पे मार्केट चलता रहता तो आप यहाँ पे इसको पहले एंटर कर सकते थे। दूसरा एग्जाम्पल ये यहाँ पे दिख रहा है कि ये लगातार नीचे से ऊपर जा रहा है, वॉल्यूम भी बेटर दिख रहा है और इसके क्रॉस करने के चांसेस अच्छे दिख रहे हैं। तो इसमें क्या है, आप अर्ली मूव कर सकते हैं, क्रॉस क्रॉस करने के बजाय, क्रॉस करने का वेट करने के बजाय आप पहले कर सकते हैं। तो क्या क्या क्राइटेरिया डाला है हमने? पहला क्राइटेरिया ये है प्राइस VWAP से नीचे है और आ, ये जो आपका जो प्राइस है within point two five percent of VWAP है, मतलब थोड़ा ही पास है, उसके नीचे से थोड़ा ही पास है और प्राइस ऊपर की ओर ट्रेंड कर रहा है। तो ऐसे स्टॉक्स अगर वो क्रॉस करते हैं तो ये VWAP के क्रॉस करने की चांसेस अच्छे हैं, तो आप इसमें थोड़ा अर्ली मूवमेंट ले सकते हैं, right. Price about to cross VWAP. इसके बारे में एक और पॉइंट है जो आपको दो मिनट में बताऊंगा। प्राइस ट्रेंडिंग अप और VWAP trend, price VWAP trending up. So अगर आपका VWAP ट्रेंडिंग अप हो रहा है, सपोज सपोज आपका VWAP ट्रेंडिंग अप हो रहा है, ओके, VWAP ट्रेंडिंग अप हो रहा है सपोज पांच टिक से, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये निकल के आएगा कि ये इसका स्ट्रेंथ बढ़ रही है, स्टॉक की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, तभी ये VWAP ट्रेंड हो रहा है, राइट। ये भी एक तरीका अच्छा है देखने का। ये देखिए VWAP ट्रेंड हो रहा है मतलब प्राइस और ज़्यादा एग्रेसिवली ट्रेंड हो रहा है, राइट। यहाँ VWAP ये ऊपर की ओर ट्रेंड कर रहा है, प्राइस भी ऊपर की ओर जा रहा है, तो इसको इस तरीके से भी आप यूज कर सकते हैं। यहाँ VWAP ट्रेंड कर रहा है ऊपर, क्रॉस करने के बाद प्राइस भी ट्रेंड कर रहा है, VWAP भी ट्रेंड कर रहा है, तो इसको आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। आ, फिर है नेक्स्ट है हमारे पास प्राइस और VWAP का गैप वाइडन हो रहा है, राइट। प्राइस और VWAP का वाइडन हो रहा है, तो सपोज यहाँ पे जाके देखते हैं VWAP gap widening for five ticks और maybe let's say ten ticks से करते हैं, शायद कोई रिकॉर्ड्स आ सकते हैं। Let's wait, नहीं टेन ज़्यादा हो जाता है, सिक्स uh, करने देखते हैं। सिक्स में हमारे पास बारह रिकॉर्ड आ रहे हैं। तो यहाँ पे ये देखेंगे कि इसका प्राइस और VWAP में डाइवर्जन बढ़ते जा रहा है। छः टिक से यहाँ पे गैप कम था, यहाँ गैप बढ़ते जा रहा है, राइट। हमने केवल वाइडनिंग देखा है, इसलिए हमको दोनों मिल रहे हैं, नीचे वाले भी मिलेंगे ऊपर वाले भी मिलेंगे।
यहाँ पे इसका गैप वाइडन होते जा रहा है प्राइस और इसका, ये अधिकतर नीचे आ रहा है क्योंकि आज का एंड ऑफ the day शायद नीचे की ओर हुआ था, इसलिए आपको ज़्यादातर ऐसे स्टॉक्स आ रहे हैं। कुछ स्टॉक्स हो सकता है ऊपर की ओर भी हों। उसके लिए क्या करना है आपको, कंडीशन VWAP गैप वाइडनिंग और प्राइस अबव VWAP. अगर आप ये लगाते हैं तो आपको ऐसे होंगे प्राइस जो VWAP से ऊपर है और उसका गैप वाइडन हो रहा है, ऐसे स्टॉक्स मिल मिलेंगे। इस केस में तो नहीं आएगा क्योंकि हमने देख, अच्छा एक आया K S B, right. K S B देखेंगे तो यहाँ पे ये, ये आपका आ, इसके VWAP के ऊपर है और ये वाइडन हो रहा है और इसका दोनों का गैप जो है वो वाइडन हो रहा है। तो आप इसको भी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं अपनी स्ट्रैटेजी के हिसाब से। यदि आप ये स्ट्रैटेजी यूज़ करते हैं, जो कुछ यूजर्स डेफिनेटली यूज़ करते हैं, आप भी इसको यूज़ कर सकते हैं स्ट्रैटेजी को। नेक्स्ट है गैप नैरोइंग। गैप नैरोइंग का मतलब क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे अगर आ, यहाँ पे गैप नैरोइंग, गैप नैरोइंग का मतलब क्या होता है कि आपका ये क्रॉसओवर होने के चांसेस बढ़ने वाले हैं, राइट। जैसे कि ये इसका गैप यहाँ ज़्यादा था, गैप नैरो होते जा रहा है, तो इसमें क्रॉसओवर के चांसेस अच्छे होते जा रहे हैं। यहाँ पे गैप कम हो रहा है, ये नीचे जाने के चांसेस अच्छे हैं यहाँ पे। तो इससे क्या मिलता है आपको, जैसे पिछले वाला देखा था अबाउट टू क्रॉसओवर, तो ये पोटेंशियल क्रॉसओवर है, आप अर्ली एंटर कर सकते हैं। अर्ली एंटर करेंगे तो आपका गेन ज़्यादा आएगा, गेन ज़्यादा आएगा तो नेचुरली गेन ज़्यादा है तो रिस्क भी ज़्यादा होता है वहाँ पे। तो इसका थोड़ा रिस्क ही है क्योंकि ये सपोर्ट लेवल के सामान भी यूज़ करता है। हालांकि बहुत सारे यूजर्स हैं, अच्छा खासा अगर चीज़ें बाकी चीज़ सपोर्टिव हैं, बाकी चीज़ सब जैसे यहाँ पे है लगातार आपके हाई वॉल्यूम के साथ नीचे आ रहा है यहाँ पे, तो आपको अंदाज़ा लग सकता है कि इसका मोमेंटम स्ट्रॉन्ग डाउन साइड है। तो आप दूसरे इंडिकेटर यूज़ करके आप थोड़ा अर्ली एंटर कर सकते हैं। अर्ली एंटर करने से थोड़ा रिस्क है जैसे कि मैंने आपको बताया। और ट्रेडिंग अगेंस्ट नॉर्म, नॉर्मली उनके ही ज़्यादा बनते हैं और लॉस भी होता है ऑब्वियसली, जो पहले से एंटिसिपेट करते हैं और एंटर करते हैं। सो आप रीड करते हैं सिचुएशन और एंटर करते हैं, उसके लिए आप ये गैप नैरोइंग यूज़ कर सकते हैं। फिर रिट्रेसिंग फ्रॉम प्राइस, जैसे ये प्राइस रिट्रेस कर रहा है यहाँ पे, दो, दो बार यहाँ रिट्रेस किया फिर ऊपर गया, राइट। यहाँ पे एक बार नीचे आया फिर इसको सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस लिया, एक बार, दो बार, तीन बार, फिर फाइनली ब्रेक किया, राइट। तो दो बार अगर ये लेता है, जैसे एक बार दो बार आपका ये लेता है सपोर्ट और रेजिस्टेंस वर्क करता है और दूसरे डायरेक्शन में जाता है, तो उसको मूवमेंट थोड़ा मिलता है। इंट्राडे के हिसाब से डिसेंट रिटर्न्स आ सकते हैं इसमें। ओके, सो VWAP का एग्जांपल, एक सिंपल सा एग्जांपल लिया हुआ है हमने आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए। ऑफकोर्स इसकी अब जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने काफ़ी रियल वर्ल्ड एग्जांपल्स देख लिए हैं, राइट। यही डिफरेंस है हमारे इसमें कि हम केवल बुक के एग्जांपल नहीं लेते, हम रियली उसको स्क्रीन करके आपको यहाँ बताते हैं ताकि आप इसको रियल वर्ल्ड में यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्या है हमारे पास? सो अदर ऑप्शंस, एक तो स्टार्ट ऑफ the day हमने कवर कर लिया। स्टार्ट ऑफ the day हमेशा स्टार्ट ऑफ the day से होता है सवा नौ बजे। जितना छोटा टिक, जनरली पाँच और पंद्रह मिनट का टिक काफ़ी यूजर्स यूज़ करते हैं, आप लोग भी बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। V WAP start of the yesterday. Now start of yesterday क्या है, जैसे आज हम स्टार्ट किए आज सुबह सवा नौ बजे, यदि पिछला दिन काफ़ी इवेंटफुल है, जैसे कि हो सकता है बजट हो, इलेक्शन रिजल्ट्स हो, कंपनी अनाउंसमेंट हो, या ऐसा कुछ है जिसका मीनिंग बहुत ज़्यादा है, तो उसके लिए आप स्टार्ट ऑफ यस्टरडे से भी कर सकते हैं। उसका मतलब ये है कि आज सपोज ट्यूसडे है तो मंडे सवा नौ बजे से ये VWAP चालू होगा। इसको यूज़ करने के लिए आपके पास यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे आ, इसके लिए आपको रीसेट करता हूँ, स्क्रैच से चलते हैं। VWAP यहाँ पे एडवांस ऑप्शन में आइए। सो सो बेसिकली हमारा जो नया नया अप्रोच है कि जो सिंपल चीज़ें कॉमनली यूज्ड हैं वो डायरेक्टली हम इजी करके देते हैं। जिनके पास थोड़ा सा ज़्यादा रिसर्च करने का और जो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स यूज़ करते हैं उसके लिए एडवांस ऑप्शन, यहाँ पे स्टार्ट ऑफ the day है, स्टार्ट ऑफ प्रीवियस डे। यहाँ पे VWAP लेते हैं पाँच मिनट में, शायद कुछ मिलेंगे रिजल्ट्स। यहाँ पे मिल गए रिजल्ट्स। तो आप देखेंगे यहाँ पे तो ये VWAP हमारा कब से चालू हो रहा है, स्टार्ट ऑफ येस्टरडे, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है VWAP. आप देखेंगे तो राइट, पिछले दिन के स्टार्ट से हो रहा है। तो पिछले वाले में देख रहे थे, अगर हम अगर वापस एक बार आपको दिखाता हूँ दोनों के बीच में डिफरेंस कैसे दिखेगा आपको। Start of day, start of the day में आपको यहाँ से VWAP दिख रहा है। अगर हम पिछले दिन तक जाते हैं तो VWAP यहीं से कैलकुलेट करना चालू कर रहा है, क्योंकि इसकी लिमिट ये है। यदि हम स्टार्ट ऑफ प्रीवियस डे जाते हैं, यदि हम स्टार्ट ऑफ प्रीवियस डे जाते हैं तो आज सपोज ट्यूसडे है तो मंडे सुबह सवा नौ बजे से लेगा ये। आज आ, वैसे फ्राइडे है तो हमको थर्सडे थर्सडे से देगा ये। सो, ये थर्सडे से स्टार्ट हो रहा है, VWAP यहाँ से कैलकुलेट करना स्टार्ट हो रहा है। इसका भी यूसेज अच्छा है, इंडस्ट्री में थोड़ा सा इसका डॉक्यूमेंटेशन कम है, बट आपको लगता है पिछला दिन कुछ इवेंटफुल था आ, तो आप इसको डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। कहाँ यूज़ नहीं करना है VWAP, जहाँ पे अपर सर्किट लोअर सर्किट बहुत फ्रीक्वेंटली लग रहा है। ये ऐसे स्टॉक्स लेने हैं जहाँ पे वॉल्यूम अच्छे होते हैं और नॉर्मली ट्रेंडिंग है। तो मेरे पास इस समय कोई बहुत सॉलिड एग्जाम्पल नहीं है इसके बारे में, because हम रियल वर्ल्ड में डायरेक्टली करते हैं, तो आप लोग आराम से यूज़ कर सकते हैं इस एग्जाम्पल को। uh, तीसरा है Moving VWAP, जिसके बारे में जानेंगे हम, और anchor V WAP. So start of yesterday V WAP के समान होता है, स्टार्ट ऑफ the day के समान होता है, बट uh, जैसे कि मैंने बताया पिछला दिन अगर कुछ इवेंटफुल है, कुछ चीज़ ट्रेंडिंग चल रही है, तो आप इसको डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं start of yesterday, right. Relevant when eventful previous day, right. Juice of previous day, पिछले दिन का अभी आपका ट्रेंड और मजे चल रहे हैं अभी तक, तो आप इसको इसको भी ले सकते हैं, राइट।
नेक्स्ट है Moving VWAP. ना अभी तक जितना वैप देखा इसका लिमिटेशन ये है कि जनरली पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट में ही अच्छा वर्क करता है, उससे ज़्यादा और कम में बहुत अच्छे रिजल्ट्स नहीं देता। वन मिनट में भी ठीक देता है, आ, ऐसे रिजल्ट्स देता है। तो सपोज आपको दूसरे इंटरवल में चाहिए तो उसके लिए आप Moving VWAP यूज़ कर सकते हैं। Moving VWAP बहुत ही सिमिलर होता है मूविंग एवरेज के साथ, जो कि कंटिन्यूसली मूव होता रहता है। तो यहाँ पे है जैसे मूविंग एवरेज के साथ होता है ये। दूसरा, ये सारे टाइम फ्रेम में वर्क कर सकता है। आप पाँच मिनट में भी यूज़ कर सकते हैं, एक दिन में यूज़ कर सकते हैं, पाँच दिन में यूज़ कर सकते हैं, एक महीने में का टिक यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, राइट। इसका एग्जाम्पल देखते हैं। सो, वापस रीसेट करते हैं शुरू से। यहाँ पे क्लिक करिए, एडवांस ऑप्शन में जाइए, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है VWAP, उसकी जगह Moving VWAP VWAP डालिए और इसको टिक लेके जाते हैं हम, अगर डेली टिक लेके जाते हैं आज, ओके, डेली टिक लेके जाते हैं। स्टार्टिंग फ्रॉम सपोज आपका आ, कोई एक बड़ा इवेंट हुआ, for example let's say election हुआ अभी थोड़े दिन पहले चार जून को, आपको चाहिए चार जून से अभी तक का वैप कैलकुलेशन करना, या फिर सपोज कंपनी का एक अच्छा रिजल्ट आया या बुरा रिजल्ट आया, आपको उस दिन से वैप कैलकुलेट करना है, VWAP कैलकुलेट करना है। तो आप क्या कर सकते हैं, Moving VWAP ले सकते हैं और इसको आप सपोज आपके पिछले बीस दिन से चाहिए आपको, वहां से क्लिक करिए और रन करिए। यहाँ पे रन करते हैं अगर हम, तो ये जो VWAP है आएगा, Moving VWAP आएगा बीस दिन का, ये बीस दिन से लेके चलेगा, राइट। तो जैसे कि मूविंग एवरेज होता है, यहाँ पे अगर हम देखते हैं मूविंग एवरेज पचास का कलर फिर से चेंज करता हूँ मैं ताकि दोनों के बीच में डिफरेंस दिखता रहे, राइट। यहाँ पे देखेंगे आप तो ये मूविंग एवरेज है आपका और ये मूविंग Moving VWAP है, राइट, एम VWAP, right. तो यहाँ पे देखेंगे आप तो आप सिमिलर दिखता है और ये लगातार लाइन चलती रहती है। तो इसको आप ऐसे यूज कर सकते हैं, कुछ यूजर्स इसको यूज करते हैं, काफ़ी सारे users in fact moving VWAP भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि मूविंग एवरेज में केवल आपको वो मिलता है, क्या नाम है, प्राइस लेता है, ये प्राइस और वॉल्यूम लेता है। तो यहाँ पे वेटेज अगर उसके ऊपर है, लाइन के ऊपर है, तो इसकी वैल्यू केवल प्राइस वाले मूविंग एवरेज से ज़्यादा वैल्यू आती है, बट मूविंग एवरेज जो नॉर्मल मूविंग एवरेज वो आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस ज़्यादा बेटर देता है, ओके। तो ये स्टार्टिंग इस प्राइस से कर रहे हैं। तो नेक्स्ट है हमारा एंकर्ड VWAP. कभी कभी क्या होता है कि आपके पास पिछले दस दिन बीस दिन का आप लेके चल रहे हैं Moving VWAP सामान लेके चल रहे हैं। अब किसी पर्टिकुलर डे हाई बना होगा, जैसे पिछले सौ दिन में किसी दिन हाई बना होगा, किसी दिन लो बना होगा, किसी दिन बहुत ज़्यादा वॉल्यूम होगा। तो यदि आपको उस प्राइस से, जैसे स्टार्ट ऑफ the day है तो सवा नौ बजे आपका प्राइस फिक्स है, यदि आपको चाहिए पिछले किसी दिन के हाई से चाहिए, पिछले तीस दिन के हाईएस्ट लेवल जो भी है वहां से कैसा मूवमेंट आगे चल रहा है वो देखना है, तो आप इसमें एंकर्ड VWAP यूज कर सकते हैं। Anchored VWAP, A VWAP, यहाँ पे यह है ए VWAP, और यहाँ पे आप हाईएस्ट पॉइंट से कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सपोज चालीस लेता हूँ, और रन करते हैं तो ये पिछले चालीस दिन में जो भी हाईएस्ट पॉइंट था, राइट, पिछले चालीस दिन में जो भी हाईएस्ट पॉइंट था, जैसे ये हाईएस्ट पॉइंट था यहाँ पे, अगर आप देखेंगे यहाँ पे इसको यदि मैं कैंडल करता हूँ तो ये हाईएस्ट पॉइंट था, तो ये यहाँ से VWAP कैलकुलेट करना चालू कर रहा है, राइट। थोड़ा सा डिफरेंट है। नेक्स्ट स्टॉक लेते हैं हम लोग अगर, तो इसमें हाईएस्ट पॉइंट यहाँ था, हमारा कॉन्फ़िगरेशन और सेटिंग सेम थी, राइट। हमारा कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग पिछले चालीस टिक से है। एक जगह हमको दिख रहा है ये ले रहा है पच्चीस अप्रैल से, दूसरे केस में हमको ले रहा है ये तेरह जून से, और आज की तारीख है इक्कीस जून, राइट। तो आप ये सिस्टम ऑटोमेटिकली पिक करता है जो भी हाईएस्ट पॉइंट है। अगर आप फिबोनाची वगैरह यूज़ करते होंगे उसके रिट्रेसमेंट, तो थोड़ा सा आइडिया होगा कि हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट से लेते हैं। तो यदि आप वो यूज़ करते हैं और मतलब डायरेक्ट रिलेशन नहीं है दोनों के बीच में, कोई रिलेशन नहीं है इनफैक्ट, बट आपको थोड़ा सा फैमिलियर होगा कि वो पॉइंट का कुछ सिग्निफिकेंस है, वहाँ से कितना नीचे आ रहा है कितना ऊपर जा रहा है। तो इस केस में ये हाईएस्ट पॉइंट को लेता है और वहाँ कैलकुलेट करता है। जैसे सेलो वापस गए, ये थोड़ा पीछे से स्टार्ट कर रहा है क्योंकि ये हाईएस्ट पॉइंट इस पिछले चालीस दिनों का। डॉम्स देखते हैं तो डॉम्स का यहाँ था पिछले तीन चार दिन, तो कुछ आपको पुराने मिलेंगे कुछ नए मिलेंगे। जैसे ये है तो ये छब्बीस अप्रैल का है डेट, राइट। यहाँ से VWAP कैलकुलेट करना चालू कर रहा है। तो उसके बाद अगर नीचे आया, VWAP नीचे आया, उसका डाउन ट्रेंड है, अच्छा खासा नीचे था, ऊपर गया, यहाँ पे फिर फिजल आउट हो गया इसका वो, राइट, VWAP. इस केस में बहुत ही क्लोज था हाई पॉइंट। तो कहने का मतलब ये है कि आप अपने हिसाब से एक तो मूविंग ले सकते हैं पिछले कितने दिन का, यदि मूविंग के साथ साथ आपको पिछले चालीस दिन का हाईएस्ट लेवल चाहिए, लोएस्ट लेवल चाहिए, तो वो यूज़ कर सकते हैं। Starting from some meaningful event, recent highs, recent lows. Suppose आपको चाहिए हाईएस्ट वॉल्यूम के साथ चाहिए, किसी दिन बहुत मेजर इवेंट हुआ और हाईएस्ट वॉल्यूम के साथ चाहिए, तो यहाँ पे जाएंगे हाई वॉल्यूम और रन करेंगे तो पिछले चालीस दिन में जो हाईएस्ट वॉल्यूम था यहाँ पे था हाईएस्ट वॉल्यूम इसका, नेचुरली ये हाईएस्ट वॉल्यूम दिख रहा है, तो यहाँ से VWAP लेना चालू किया ये। ओके, इसका भी यूसेज है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगेगा, बट एक बार आप VWAP यूज़ करना स्टार्ट करेंगे और इसको ऑब्जर्व करेंगे तो इसमें भी अच्छा आपको मिलना चालू करेगा, मिलना चालू होगा। यहाँ हाईएस्ट वॉल्यूम के बाद भी नीचे था, उसके बाद नीचे ही गया मार्केट, राइट। सो आपके पास डिफरेंट तरीके हैं यूज़ करने के VWAP, जो आप यहाँ पे काफ़ी सारे हैं ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल, जिसको आप अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। प्रोज और कॉन्स VWAP का, आ, ये रिजल्ट्स बहुत अच्छे देता है डे ट्रेड के लिए, राइट। डे ट्रेड का एक बहुत ही फेवरेट है। आ, इसमें एल्गो ट्रेडिंग के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत लोग एल्गो ट्रेडिंग के लिए ये VWAP यूज़ करते हैं, राइट। दूसरा है ये बताता है VWAP की कौन कंट्रोल में है, बुल्स या बेयर्स। बहुत इजीली देखने समझने में इजी होता है, छोटे से पीरियड में आकर आप देख रहे हैं तो आपको पता चलता है कौन कंट्रोल में है। ये VWAP आपका ट्रेंड बता सकता है दिन में कैसे किस डायरेक्शन में जा रहा है। सपोज आप साढ़े नौ पौने दस तक देख रहे हैं तो जनरली उस डायरेक्शन में जाता है VWAP.
राइट। सपोर्ट और रेजिस्टेंस जैसे हमने देखा, सपोर्ट और जैसे मूविंग एवरेज होता है वैसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस में ये भी वर्क करता है। एल्गो ट्रेड जैसे लिखा है कि एल्गो ट्रेड में यूज़ करते हैं। कुछ नुकसान भी होंगे, डाउनसाइड भी होता है। लैगिंग इंडिकेटर है, जैसे मूविंग एवरेज है ये भी लैगिंग इंडिकेटर है, पिछले मैनी पॉइंट्स को लेके आज का वैल्यू कैलकुलेट करता है। इसको ओपनिंग टाइम में यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि VWAP बना नहीं रहता, राइट। तो फिर दूसरा है कि पहले पाँच मिनट में आपको पहले पाँच मिनट के पहले पंद्रह मिनट में बहुत क्लियर पिक्चर नहीं होती, क्योंकि बहुत लोग के जो पिछले दिन का ट्रेड लेना है या जो भी ऑक्शनिंग ऑक्शनिंग हो रही है वो हैवी ट्रेड होता है पहले पाँच दस मिनट में, तो वहाँ पे VWAP नहीं आता। VWAP साढ़े नौ के बाद आपका थोड़ा बहुत अच्छा मूवमेंट देना स्टार्ट करेगा। फिर ये ये है रिक्वायर्ड सपोर्टिंग Price Action. तो इसमें क्या है, अगर आप किसी और Price Action के साथ ऐड करते हैं, जैसे कि हमने कुछ कैंडलस्टिक पैटर्न लिया था, वॉल्यूम लिया था, किसी के साथ करते हैं तो एक कंफर्मेशन के साथ और अच्छा जाएगा, राइट। तो हमेशा इन थोड़ा सा कंफर्मेशन लीजिए और बहुत अच्छे रेजिस्टेंस और सपोर्ट के पास अगर आप जा रहे हैं तो अवॉइड करिए, क्योंकि वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस की अपने डायनामिक्स होंगे, VWAP के अपने डायनामिक्स होंगे, दोनों क्लैश करके आपका नुकसान कर सकता है। यदि सपोर्ट और रेजिस्टेंस के साथ ये क्रॉस कर रहा है और अच्छी बात है। Okay, non trading trending market, trading trading लिखा है, नॉन ट्रेंडिंग मार्केट में वर्क नहीं करता, राइट। तो ये बेसिकली ये था VWAP के बारे में। यदि आपका फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं तो नेचुरली ये स्टैंडअलोन वीडियो है, आराम से आप सिंगल वीडियो से भी कर सकते हैं। आपको प्रोडक्ट के बारे में और जानना है तो आपके यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी दोनों में वीडियो हैं, देख सकते हैं। यदि आपको ये कस्टम स्क्रीनर के बारे में और जानना है तो यहाँ पे कस्टम स्क्रीनर का भी इंग्लिश और हिंदी दोनों में वीडियो है, आप आराम से इसमें देख सकते हैं। आपको कोई हेल्प या सपोर्ट चाहिए तो नीचे यहाँ सपोर्ट नंबर है हमारे, number one. Number two request for demo है, अगर आपको कोई प्रोडक्ट के बारे में जानना है तो हमारे support executives will be more than happy आपको ये देने के लिए, डेमो देने के लिए। यदि आपकी कोई क्वेरी है तो कॉन्टैक्ट अस यूज़ करके आप क्वेरी भी डाल सकते हैं। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, राइट। यदि पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। जितना ज़्यादा आपका रिस्पॉन्स आता है हमारे पास, उतना हमें पता चलता है कि हमारी जो जितनी भी मेहनत है वो आपके लिए यूज़फुल है और हमें काफ़ी प्रोत्साहन मिलता है आगे और वीडियो बनाने के लिए, आगे और प्रोडक्ट एनहेंस करने के लिए। तो ज़रूर लिखिए हमें, चाहे आप साइट पे लिख सकते हैं, कॉल करके बता सकते हैं, या फिर आप यूट्यूब में भी लाइक शेयर सब्सक्राइब या कमेंट डाल के बताएंगे तो हमें और वीडियो बनाने के वो मिलेगा एनकरेजमेंट। और हमारे ऐसे वीडियोस की काफ़ी लंबी सीरीज़ है जो लगातार हम बनाते जा रहे हैं, तो सब्सक्राइब करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, राइट। तो तब तक इस इस वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए आप आपसे वो लेते हैं, विदाई विदाई लेते हैं। बहुत जल्दी मिलेंगे एक बहुत अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों टाटा बाय बाय, मिलते हैं बहुत जल्दी।